नमस्कार। दोपहर समाचार में आपका स्वागत है। भारतीय सशस्त्र सेनाओं ने पूरे देश में कोरोना योद्धाओं के प्रति एकता प्रदर्शित करने के लिए पुष्प वर्षा की, बैंड प्रस्तुति दी और फ्लाई पास्ट किया। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण ने कोविड 19 के मद्देनजर ग्रीन, ऑरेंज और रेड जोन में मुकदमों की सुनवाई के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए। उत्तर प्रदेश में प्रवासी मजदूरों को लेकर विशेष रेलगाड़ी आज सुबह राजधानी लखनऊ पहुँची। मध्य प्रदेश सरकार ने किसानों को उनकी फ़सल का अधिकतम मूल्य दिलाने के लिए मंडी अधिनियम में अनेक संशोधनों की घोषणा की। और आज विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस है। दोपहर समाचार में अपनी सहयोगी पुष्पलता शर्मा के साथ मैं विमलेंदु पांडे। भारतीय सेना, नौसेना और वायुसेना ने आज कोरोना योद्धाओं के प्रति देश की एकता प्रदर्शित करने के लिए देश भर में अनेक गतिविधियाँ आयोजित की। हमारे संवाददाता ने बताया है कि देश में वायुसेना के विमानों से कोविड अस्पतालों पर पुष्प वर्षा का नज़ारा देखा।
भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टरों द्वारा एम्स, गंगाराम, राम मनोहर लोहिया समेत कई अस्पतालों पर गुलाब की लाल पंखुड़ियों की पुष्प वर्षा करके सेना ने स्वास्थ्य कर्मियों के प्रति अपना अनूठा आभार प्रकट किया। सुखोई, मिग उनतीस और जगुआर जैसे लड़ाकू विमानों ने राजपथ पर फ्लाईपास्ट करके देश के कोरोना योद्धाओं को अपनी सलामी देते हुए करीब आधे घंटे तक राष्ट्रीय राजधानी की अपनी परिक्रमा भी पूरी की। नरेला में कोविड 19 क्वारंटाइन केंद्र पर भारतीय सेना के योद्धाओं ने सेना की बैंड के धुन पर देश के कोरोना योद्धाओं का मनोबल बढ़ाते हुए ये व्यक्त किया कि इस योगदान के लिए सारा देश आज एक ही धुन में कोरोना योद्धाओं के साथ खड़ा है। सुपर्णा सैकिया के साथ आनंद चतुर्वेदी, आकाशवाणी समाचार, दिल्ली।
तीनों सेनाओं के प्रतिनिधियों ने दिल्ली में राष्ट्रीय पुलिस स्मारक पर पुष्पांजलि अर्पित कर कोविड 19 महामारी की लड़ाई में पुलिस बल के अभूतपूर्व प्रयासों के प्रति सम्मान व्यक्त किया। पुलिसकर्मियों के प्रयासों को नमन करते हुए भारतीय वायुसेना के हेलीकॉप्टर से राष्ट्रीय पुलिस स्मारक पर पुष्प वर्षा की गई। प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत ने शुक्रवार को घोषणा की थी कि तीनों सशस्त्र सेनाएँ कोरोना योद्धाओं के प्रति आभार व्यक्त करने के लिए कई गतिविधियाँ आयोजित करेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पहल की प्रशंसा करते हुए कहा है कि मुश्किल घड़ी में सशस्त्र बलों ने हमेशा भरपूर सहयोग किया है और कोरोना योद्धाओं के साथ एकजुटता का उनका प्रदर्शन भी बेहद महत्वपूर्ण है। गृह मंत्री अमित शाह ने इसके लिए प्रमुख रक्षा अध्यक्ष जनरल बिपिन रावत और तीनों सेना प्रमुखों को शुभकामनाएँ दी हैं।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा है कि जिस प्रकार रक्षा सेनाओं ने आज कोरोना योद्धाओं के प्रति एकजुटता व्यक्त की, उससे देश के हर कोने में प्रत्येक भारतीय में अपार ऊर्जा का संचार हुआ है। एक ट्वीट संदेश में डॉक्टर हर्षवर्धन ने कहा कि हमारी रक्षा सेनाओं के शानदार प्रदर्शन ने कोविड 19 महामारी से लड़ने में हरेक भारतीय को एकजुट किया है।
सेना ने कोविड 19 महामारी से लड़ाई में दिन रात जी जान से जुटे डॉक्टरों, नर्सों, चिकित्सा कर्मियों, पुलिस कर्मियों और सफाई कर्मियों के सम्मान में आज फ्लाई पास्ट किया। छत्तीसगढ़ में कोरोना योद्धाओं के सम्मान में वायुसेना के हेलीकॉप्टर ने राजधानी रायपुर में एम्स अस्पताल पर फूल बरसाए। उत्तर प्रदेश में कोरोना योद्धाओं को अनेक प्रकार से धन्यवाद दिया जा रहा है। कोविड 19 महामारी के खिलाफ ये लोग नायक की तरह मानव कल्याण के लिए लगातार काम कर रहे हैं। लॉकडाउन के दौरान जब देश के अधिकतर लोग घरों में हैं, हमारे डॉक्टर, स्वास्थ्यकर्मी, पुलिसकर्मी, सफाई कर्मी और आवश्यक वस्तुएं पहुंचाने वाले लोग दिन रात काम में लगे हैं। कोरोना योद्धाओं के प्रयासों के प्रति आभार व्यक्त करने के लिए लोग कभी पुष्प वर्षा कर रहे हैं, कभी ताली बजा रहे हैं और अपनी अपनी तरह से नमन कर रहे हैं। सेना के हेलीकॉप्टरों ने लखनऊ में आज सवेरे ऐसे सभी कोरोना योद्धा डॉक्टरों, नर्सों, सफाई कर्मियों और अन्य लोगों पर पुष्प बरसाकर अपना आभार व्यक्त किया। King George Medical University KGMU और Sanjay Gandhi Post Graduate Institute of Medical Sciences के परिसरों में इन लोगों पर आकाश से पुष्प वर्षा की गई। वाराणसी, मेरठ और राज्य के अन्य स्थानों पर आज इसी प्रकार कोरोना योद्धाओं का स्वागत किया गया। कोरोना वायरस महामारी से लड़ रहे लाखों डॉक्टरों, चिकित्सा कर्मी और सफाई कर्मी तथा अन्य अग्रणी कार्यकर्ताओं के प्रति आभार व्यक्त करने के लिए भारतीय नौसेना ने आज मुंबई में कस्तूरबा गांधी अस्पताल आईएनएचएस अश्विनी पर फूल बरसाए।
कोरोना वायरस योद्धाओं को सलामी देते हुए भारतीय वायुसेना के एसयू थर्टी हवाई जहाजों ने आज मुंबई के मरीन ड्राइव में फ्लाई पास्ट किया। भारतीय तटरक्षक दल के हेलीकॉप्टर ने भी मुंबई में कोविड उन्नीस अस्पतालों पर पंखुड़ियों की बौछार की। साथ ही गेटवे ऑफ इंडिया के किनारे पर स्थित भारतीय नौसेना के जहाज भी आज शाम रोशनी से जगमगाकर कोरोना वायरस योद्धाओं को सलामी देंगे। इन जहाजों पर इंडिया सैल्यूट्स कोरोना वॉरियर्स के बैनर भी प्रदर्शित किए जाएंगे। माधुरी पांगे, आकाशवाणी समाचार, मुंबई।
तेलंगाना में भारतीय वायुसेना ने हैदराबाद में गांधी अस्पताल में आज सवेरे कोरोना योद्धाओं पर पुष्प वर्षा की। गांधी अस्पताल राज्य में कोविड 19 के उपचार का नोडल अस्पताल है। अस्पताल के डॉक्टरों, चिकित्सा कर्मियों, सफाई कर्मियों और पुलिस कर्मियों पर वायुसेना के हेलीकॉप्टर से पांच टन गुलाब की पंखुड़ियां बरसाई गईं, जो अस्पताल परिसर में प्रोफेसर जयशंकर प्रतिमा के पास इकट्ठा हुए थे। वायुसेना के group captain K S Raju और कैप्टन पंकज गुप्ता के नेतृत्व में कोरोना योद्धाओं को पुष्प वर्षा से नमन किया गया।
हमारे संवाददाता ने बताया कि इस वर्ष 2 मार्च को राज्य में कोरोना वायरस का पहला मरीज आने के बाद बाईस हजार से अधिक चिकित्सा और स्वास्थ्य कर्मी, सफाई कर्मी और पुलिसकर्मी कोविड 19 के खिलाफ लड़ाई में जुटे हुए हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल एक महत्वपूर्ण बैठक में वित्तीय क्षेत्र और आर्थिक वृद्धि को बढ़ावा देने के उपायों पर विचार विमर्श किया। वित्त मंत्री निर्मला सीतारामन और अन्य अधिकारियों के साथ बैठक में श्री मोदी ने सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय और किसानों को सहयोग देने के उपायों तथा नकदी और ऋण प्रवाह बढ़ाने की रणनीति पर चर्चा की। श्रमिकों और आम लोगों के हितों के लिए प्रधानमंत्री ने व्यवसायों को सहयोग देकर रोजगार के अवसर बढ़ाने पर बल दिया। श्री मोदी ने कंपनी प्रशासन, ऋण बाजार और बुनियादी क्षेत्र में महत्वपूर्ण सुधारों को मजबूत करने की आवश्यकता बताई। प्रधानमंत्री ने कृषि क्षेत्र के मुद्दों और आवश्यक सुधारों पर चर्चा के लिए भी कल एक बैठक की। इसमें कृषि विपणन में सुधार, अतिरिक्त उपज के प्रबंधन, किसानों को संस्थागत ऋण सुलभ कराने और कृषि क्षेत्र को विभिन्न प्रतिबंधों से मुक्त करने पर विचार विमर्श किया गया। प्रधानमंत्री ने संपूर्ण मूल्य श्रृंखला का लाभ किसानों तक पहुंचाने के लिए कृषि क्षेत्र में प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल पर बल दिया। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि पूर्णबंदी के तीसरे चरण में कल चार मई से व्यावहारिक तौर पर लगभग आधे देश में कामकाज शुरू हो जाएगा। श्री जावड़ेकर ने कहा कि लॉकडाउन से हमें सफलता मिली है और कोरोना महामारी को रोकने में अन्य देशों की तुलना में भारत का प्रदर्शन बेहतर रहा है।
भारत ने इस क्राइसिस को ठीक मैनेज किया है, यह हमें समझना पड़ेगा। और ये इसलिए हुआ कि समय पर लॉकडाउन हुआ, लॉकडाउन का कड़ाई से पालन हुआ और अब फेजिंग आउट कर रहे हैं और फेजिंग आउट में ग्रीन जोन में लगभग रोजमर्रा की सारी एक्टिविटीज खुल गई है। सभी उद्योग और खासकर उद्योग ग्रामीण क्षेत्रों में ही होते हैं, वो सारी फैक्ट्रीज भी डेडिकेटेड ट्रांसपोर्ट से चालू रहेगी। कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज शुरू कर सकते हैं, वैसे भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी पर मजदूर वही रहते हैं।
श्री जावड़ेकर ने कहा कि विपक्ष केवल दोषारोपण में लगा हुआ है और उसके पास विचार विमर्श का कोई एजेंडा या मुद्दा नहीं है।
असम सरकार ने सिक्किम को छोड़कर पूर्वोत्तर राज्यों के लिए अपनी सीमा खोल दी है ताकि विभिन्न राज्यों में फंसे असम के लोग वापस लौट सकें। राज्य की सीमावर्ती बिंदुओं पर पुलिस और चिकित्सा कर्मचारी तैनात कर दिए गए हैं। स्वास्थ्य मंत्री हेमंत बिस्व शर्मा ने कहा है कि पूर्वोत्तर से आने वाले लोगों को किसी पास की आवश्यकता नहीं होगी, लेकिन राज्य में प्रवेश करने वाले सभी व्यक्तियों को अंतर्राज्य सीमा पर जांच का सामना करना पड़ेगा। असम में अभी तक कोरोना के नौ सक्रिय मामले हैं।
तमिलनाडु में कोविड 19 संक्रमण से मुक्त क्षेत्रों में कल से अनेक छूट लागू हो जाएंगी। इन क्षेत्रों में कुछ उद्योगों में कामकाज की अनुमति होगी। सुरक्षित दूरी बनाए रखते हुए सीमित संख्या में कर्मचारियों के साथ ही काम करना होगा। कर्मचारियों के लिए वाहन कार्यालयों को ही उपलब्ध कराने होंगे। इस बीच कल राज्य में एक दिन में अब तक के सर्वाधिक 231 लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। राजधानी चेन्नई कोविड 19 का प्रमुख हॉटस्पॉट बन गई है।
हिमाचल प्रदेश में राज्य सरकार ने कर्फ्यू में मौजूदा चार घंटे की छूट बढ़ाकर कल से पांच घंटे करने का फैसला किया है। हिमाचल प्रदेश सरकार ने पूर्णबंदी के निर्देशों के उल्लंघन पर मंगलवार को राज्यव्यापी अनिश्चितकालीन कर्फ्यू लगाया था। कोविड 19 के कारण राज्य के अंदर और बाहर फंसे लोगों की आवाजाही शुरू करने के लिए राज्य सरकार ने online portal Covid 19 e pass dot H P dot G O V dot I N शुरू किया है। अरुणाचल प्रदेश में पूर्णबंदी में कृषि गतिविधियों में छूट दिए जाने के बाद समूचे राज्य में लोगों का खेतों में जाना शुरू हो गया है और किसान अब धान की बुआई में व्यस्त हैं। पूर्णबंदी और पारिवारिक व्यस्तता में भी पश्चिमी सियांग जिले के काबू गांव की महिलाओं ने घर पर भी आय जुटाने का तरीका ढूंढा है। काबू गांव के महिला स्वयं सहायता समूह काबू आलो ही को प्राथमिक स्तरीय परिसंघ मास्क बना रहा है, जो उचित कीमत पर अरुणाचल प्रदेश डॉक्टर संघ को बेचे जा रहे हैं। ये महिला स्वयं सहायता संगठन कोविड 19 के फैलाव को रोकने के लिए राज्य में सभी के लिए मास्क अभियान चला रहा है। केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण कैट ने ग्रीन, ऑरेंज और रेड जोन में मामलों की सुनवाई के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके अनुसार ग्रीन जोन में स्थित न्यायालयों की पीठ गृह मंत्रालय के निर्देशों के अनुरूप सुरक्षित दूरी बनाए रखने, एक दूसरे के सीधे संपर्क में आने से बचने और साफ सफाई के नियमों का पालन करते हुए काम करेंगे। कैट ने कहा है कि संबंधित क्षेत्रों में न्यायालय के कामकाज का तरीका संबंधित पीठ द्वारा बार एसोसिएशन के अध्यक्ष के साथ परामर्श के बाद तय किया जाएगा। लॉकडाउन क्षेत्रों में रेड और ऑरेंज जोन में स्थित न्यायालय की पीठों में त्वरित सुनवाई वाले मामले ईमेल के जरिए संबंधित पीठ के रजिस्ट्रार के संपर्क करके दायर किए जा सकेंगे।
ये समाचार आकाशवाणी से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारे Twitter handle at A I R news Hindi को फॉलो कर सकते हैं।
कृष्णा।
दर्शकों का पसंदीदा धारावाहिक श्री कृष्ण जल्द आ रहा है डीडी नेशनल फ्री डिश और अन्य डीटीएच चैनल पर। सब्सक्राइबर्स अपना चैनल नंबर नोट करें। Free dish 001, Tata Sky 114, Airtel 148, Sun Direct 302, Videocon D2H 149, Dish TV 193 और डेन 138। आगामी आकर्षण धारावाहिक श्री कृष्ण।
ये आकाशवाणी है। आगे बढ़ने से पहले मुख्य समाचारों पर एक नजर। भारतीय सशस्त्र सेनाओं ने पूरे देश में कोरोना योद्धाओं के प्रति एकता प्रदर्शित करने के लिए पुष्प वर्षा की, बैंड प्रस्तुति दी और फ्लाई पास्ट किया। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण ने कोविड 19 के मद्देनजर ग्रीन, ऑरेंज और रेड जोन में मुकदमों की सुनवाई के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए। उत्तर प्रदेश में प्रवासी मजदूरों को लेकर विशेष रेलगाड़ी आज सुबह राजधानी लखनऊ पहुँची। मध्य प्रदेश सरकार ने किसानों को उनकी फसल का अधिकतम मूल्य दिलाने के लिए मंडी अधिनियम में अनेक संशोधनों की घोषणा की और आज विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस है।
रेल मंत्रालय ने स्पष्ट किया है कि प्रवासी मजदूरों, तीर्थयात्रियों, पर्यटकों, छात्रों और अन्य फंसे हुए लोगों को लाने के लिए कुछ विशेष रेलगाड़ियाँ राज्य सरकारों के अनुरोध पर चलाई जा रही हैं। मंत्रालय ने कहा है कि सभी यात्री ट्रेन सेवाएँ निलंबित रहेंगी और रेलवे केवल उन्हीं यात्रियों को स्वीकार कर रहा है जिनके लिए राज्य सरकारों ने सूची उपलब्ध कराई है। किसी अन्य यात्री या व्यक्ति को यात्रा के लिए रेलवे स्टेशन आने की अनुमति नहीं है और न ही किसी स्टेशन पर टिकट बेचे जा रहे हैं। राजस्थान के कोटा से 1490 छात्रों को लेकर कल एक विशेष रेलगाड़ी रांची पहुँची। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने पूर्णबंदी के कारण विभिन्न राज्यों में फंसे कामगारों को उनके गंतव्य तक पहुँचाने के लिए रेलगाड़ी चलाने के केंद्र सरकार के फैसले का स्वागत किया है। इस बीच विभिन्न राज्यों के प्रवासी मजदूर और छात्र अपने गृह नगर पहुँचने लगे हैं। बिहार में जयपुर से फंसे यात्रियों को लेकर आ रही विशेष रेलगाड़ी कल तीसरे पहर पटना के दानापुर स्टेशन पहुँची। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडेय ने इन श्रमिकों का स्वागत किया। इस विशेष रेलगाड़ी से राजस्थान के नागौर ज़िले से एक हज़ार एक सौ चौहत्तर श्रमिक बिहार लौटे हैं। उत्तर प्रदेश सरकार राज्य के प्रवासी श्रमिकों को वापस ला रही है। श्रमिकों को लेकर पहली रेलगाड़ी आज सुबह लखनऊ पहुँची। राज्य सरकार ऐसी और रेलगाड़ियाँ चलाने के बारे में संबद्ध अधिकारियों से बातचीत कर रही है।
महाराष्ट्र के नासिक से आठ सौ सैंतालीस प्रवासी मजदूरों को लेकर एक विशेष ट्रेन आज सुबह लखनऊ पहुंच गई। जिला प्रशासन के अधिकारियों ने चारबाग रेलवे स्टेशन पर उनसे मुलाकात की और मेडिकल चेकअप के बाद उन्हें राज्य परिवहन निगम की तीस बसों से उनके गृह जनपदों को भेज दिया गया। इन श्रमिकों को संबंधित जिलों में भेजने से पहले उन्हें सोशल डिस्टेंसिंग और लॉकडाउन का कड़ाई से अनुपालन करने के निर्देश दिए गए। एक दूसरी विशेष ट्रेन ग्यारह सौ चार श्रमिकों को लेकर महाराष्ट्र के भिवंडी से गोरखपुर के लिए कल रात प्रस्थान कर चुकी है। साबरमती और अन्य स्थानों से भी विशेष ट्रेनें श्रमिकों को लेकर आएंगी। एम एस यादव, आकाशवाणी समाचार, लखनऊ।
गुजरात में 20 लाख से अधिक मजदूरों ने अपने मूल राज्यों में वापस जाने के लिए पंजीकरण कराया है। इन सभी मजदूरों ने केंद्रीय गृह मंत्रालय से अनुमति मिलने के बाद ऑनलाइन सुविधा और जिला हेल्पलाइन नंबर के जरिए पंजीकरण कराया। हमारे संवाददाता ने सूत्रों के हवाले से खबर दी है कि इनमें से पांच लाख पचास हजार से अधिक मजदूर उत्तर प्रदेश के हैं।
राज्य सरकार ने महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और राजस्थान जैसे पड़ोसी राज्यों के प्रवासी श्रमिकों को सड़क मार्ग से भेजने और उत्तर भारतीय और अन्य पूर्वोत्तर राज्यों के श्रमिकों के लिए ट्रेनों की व्यवस्था करने की रणनीति बनाई है। अधिकारियों का मानना है कि राज्य के बड़े हिस्से में औद्योगिक गतिविधियां फिर से शुरू हो जाने से इनमें से बहुत सारे श्रमिक गुजरात में रुक भी सकते हैं। इस बीच मुख्यमंत्री विजय रूपाणी ने राज्य प्रशासन को देश भर में फंसे हुए गुजरातियों की सुरक्षित वापसी सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। ऐसे गुजराती परिवार राज्य के नियंत्रण कक्ष के नंबर शून्य सात नौ दो तीन दो पाँच एक नौ शून्य शून्य पर संपर्क कर सकते हैं। योगेश पंड्या, आकाशवाणी समाचार, अहमदाबाद।
इस बीच राज्य में कल 333 लोगों में संक्रमण संक्रमण की पुष्टि हुई। इसके साथ ही कोविड 19 से संक्रमित लोगों की संख्या पांच हजार चौवन हो गई। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर प्रशासन ने लॉकडाउन के कारण विभिन्न राज्यों में फंसे विद्यार्थियों और मजदूरों को अत्यधिक नियंत्रित और व्यवस्थित ढंग से वापस लाने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस संबंध में कार्य योजना पर मुख्य सचिव बीवीआर सुब्रह्मण्यम ने कल सभी जिला अधिकारियों और वरिष्ठ पुलिस अधीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस में चर्चा की। हमारे संवाददाता ने बताया कि पहले चरण में पंजाब और हिमाचल प्रदेश से विद्यार्थियों और मजदूरों को वापस लाया जाएगा। जम्मू कश्मीर प्रशासन ने ऐसे लोगों और पूर्व अनुमति के बिना केंद्र शासित प्रदेश में प्रवेश करने वाले सभी लोगों को अनिवार्य रूप से 21 दिन का लखनपुर में क्वारंटीन करने की मानक प्रक्रिया जारी की है। सभी जिलाधिकारियों को ग्रामीण स्तर पर अतिरिक्त क्वारंटीन केंद्र बनाने का निर्देश दिया गया है।
मध्य प्रदेश में किसानों को उनकी उपज का अधिकतम मूल्य दिलाने के लिए राज्य सरकार ने मंडी अधिनियम में कई संशोधन किए हैं। किसान अब अपने घरों से ही व्यापारियों को सीधे अपनी उपज बेच सकेंगे और उन्हें बाजार या मंडी जाने की आवश्यकता नहीं होगी। हमारे संवाददाता ने बताया है कि किसानों को समर्थन मूल्य पर बाजार में अपनी पैदावार को बेचने का विकल्प भी रहेगा।
सरकार का कहना है कि नए नियम तुलनात्मक रूप से अधिक प्रतिस्पर्धी प्रणाली विकसित करेंगे और किसानों को उनकी उपज का अधिकतम मूल्य मिल सकेगा। सरकार ने सौदा पत्रक प्रणाली भी शुरू की है। इसके माध्यम से व्यापारी सीधे घरों से ही किसानों से उपज खरीद सकते हैं। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बताया कि इन संशोधनों से अब व्यापारी लाइसेंस लेकर किसान के घर जा सकेंगे या खेत से ही उसकी फसल खरीद सकेंगे। व्यापारियों को महज एक लाइसेंस की जरूरत होगी और वे राज्य में कहीं से भी उत्पाद खरीदने में सक्षम हो जाएँगे। मध्य प्रदेश सरकार ने मंडी अधिनियम में कई अन्य प्रावधान भी जोड़े हैं, जिसमें निजी क्षेत्र में मंडियों की स्थापना भी शामिल है। संजीव शर्मा, आकाशवाणी समाचार, भोपाल।
असम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने राज्य की अर्थव्यवस्था की समीक्षा के लिए आठ सदस्यों की सलाहकार समिति का गठन किया है। सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी एससी दास इस समिति के अध्यक्ष होंगे। लाइफलाइन उड़ान योजना के तहत 422 उड़ानों से देश में 790 टन आवश्यक चिकित्सा सामग्री की आपूर्ति की गई है। ये उड़ानें एयर इंडिया, अलायंस एयर, भारतीय वायुसेना और निजी विमानन कंपनियों के तहत संचालित की गईं। इनमें से एयर इंडिया और एयर अलायंस ने 244 उड़ानों का संचालन किया।
देश में कोविड 19 की पुष्टि वाले मामलों की संख्या बढ़कर उनतालीस हजार नौ सौ अस्सी हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार कुल मामलों में से दस हजार छह सौ बत्तीस रोगियों को उपचार के बाद अस्पतालों से छुट्टी दे दी गई है। इस महामारी से अब तक एक हजार तीन सौ एक लोगों की मृत्यु हो चुकी है। इस समय देश में कोरोना वायरस से संक्रमित अट्ठाईस हजार छियालीस रोगियों का इलाज हो रहा है। दिल्ली में पिछले 24 घंटे के दौरान तीन सौ चौरासी लोगों में कोरोना वायरस संक्रमण की पुष्टि हुई है। दिल्ली में कुल संक्रमित लोगों की संख्या चार हजार एक सौ बाईस हो गई है। दिल्ली सरकार के अनुसार एक हजार दो सौ छप्पन लोग उपचार के बाद स्वस्थ हो चुके हैं, जबकि चौसठ लोगों की इस महामारी से मृत्यु हुई है।
महाराष्ट्र में 790 और लोगों के कोरोना वायरस से संक्रमित पाए जाने के बाद इस बीमारी से ग्रस्त लोगों की संख्या बढ़कर बारह हजार दो सौ छियानवे हो गई है। अकेले मुंबई में पांच सौ सैंतालीस नए मामलों के साथ संक्रमितों की संख्या आठ हजार तीन सौ उनसठ हो गई है, जो देश के किसी भी महानगर में सबसे अधिक है। राज्य में अब तक इस महामारी से 521 लोगों की मौत हो चुकी है। 121 लोगों को शनिवार को उपचार के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। ऐसे उपचारित रोगियों की संख्या 2000 है।
इस बीच राज्य के जेल विभाग ने 5105 कैदियों को रिहा किया है। भीड़ वाली जेलों में कोरोना वायरस का संक्रमण रोकने के लिए जेल विभाग कम से कम ग्यारह हजार ऐसे कैदियों को रिहा कर रहा है, जिन्हें सात साल से कम अवधि की सजा सुनाई गई है या जो जमानत पर रिहा हैं। लॉकडाउन दो के अंतिम दिन लेह में कोविड 19 से संक्रमित लोगों की संख्या में आज अचानक 18 लोगों की बढ़ोतरी हुई। इनमें से 16 नए मामले चुचोट योकामा कंटेनमेंट क्षेत्र में दर्ज किए गए। लेह के उपायुक्त सचिन कुमार ने बताया कि संक्रमण के मामलों में अचानक बढ़ोतरी के कारण प्रशासन को लेह जिला रेड जोन घोषित करना पड़ा है और पहले दी गई सभी छूट रद्द कर दी गई हैं।
बिहार में आज 10 संक्रमित लोगों को ठीक होने के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई। इसके साथ ही राज्य में कोविड 19 से ठीक हुए लोगों की संख्या 117 हो गई। फिलहाल तीन सौ इकसठ रोगियों का विभिन्न अस्पतालों में इलाज चल रहा है। राज्य के 38 में से 30 जिलों में अब तक चार सौ बयासी लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। सत्तावन प्रवासी मजदूरों में भी संक्रमण की पुष्टि हुई है। इस बीच कोविड 19 मरीजों के लिए ड्यूटी करने से मना करने पर पटना मेडिकल कॉलेज के आठ डॉक्टरों को बर्खास्त कर दिया गया है। आंध्र प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना वायरस के अट्ठावन नए मरीज सामने आए हैं। इसके साथ ही राज्य में कोविड 19 से संक्रमित लोगों की संख्या एक हजार पांच सौ तिरासी हो गई है। अब तक चार सौ अट्ठासी रोगियों को उपचार के बाद अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है। एक हजार बासठ लोगों का राज्य के विभिन्न अस्पतालों में इलाज चल रहा है। इस बीच राज्य सरकार ने कोविड लॉकडाउन को देखते हुए सरकारी अस्पतालों में 235 विशेषज्ञों की अनुबंध आधार पर भर्ती करने की अधिसूचना जारी की है। इसके लिए आवेदन प्राप्त होने की अंतिम तिथि 7 मई 2020 है।
पंजाब में कोविड 19 के प्रतिबंधों की चुनौती के बावजूद राज्य की सभी मंडियों में अब तक पहुँचे गेहूँ में से करीब अट्ठानवे प्रतिशत की खरीद की जा चुकी है। ये जानकारी देते हुए अपर मुख्य सचिव विश्वजीत खन्ना ने चंडीगढ़ में बताया कि अभी तक मंडियों में पहुँचे कुल छियासी लाख नब्बे हजार टन गेहूँ में से पचासी लाख अट्ठाईस हजार मीट्रिक टन की खरीद की जा चुकी है। श्री खन्ना ने इस बात पर संतोष व्यक्त किया कि इस कठिन दौर में भी 15 अप्रैल के बाद मात्र 18 दिनों में करीब पैंसठ प्रतिशत गेहूँ की खरीद की जा चुकी है। अभी तक कुल मिलाकर 135 लाख टन गेहूँ खरीदा जा चुका है। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा जिले में हंदवाड़ा गाँव में आतंकरोधी कार्रवाई के दौरान सेना के एक कर्नल और मेजर सहित पाँच सुरक्षाकर्मी शहीद हो गए। इस अभियान में दो आतंकवादी भी मारे गए। कर्नल आशुतोष शर्मा और मेजर अनुज तथा जम्मू कश्मीर पुलिस के सब इंस्पेक्टर शकील काजी मृतकों में शामिल हैं।
ये अभियान क्षेत्र के चंजमुल्ला इलाके में आतंकवादियों द्वारा बंधक बनाए गए नागरिकों को मुक्त कराने के लिए कल से जारी था। कर्नल शर्मा इस अभियान का नेतृत्व कर रहे थे। बंधकों को मुक्त कराए जाने के दौरान आज तड़के सुरक्षा बलों ने आतंकवादियों के खिलाफ बड़ा अभियान शुरू किया, जिसमें दो आतंकवादी मारे गए। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जम्मू कश्मीर के हंदवाड़ा में सैनिकों और सुरक्षा कर्मियों की शहादत को दुखदाई बताया है। रक्षा मंत्री ने ट्वीट संदेश में कहा है कि जवानों ने आतंकवादियों से लड़ाई में अनुकरणीय साहस दिखाया और देश की सेवा करते हुए सर्वोच्च बलिदान दिया। देश उनकी बहादुरी और बलिदान को कभी नहीं भूलेगा। रक्षा मंत्री ने आतंकवादियों से मुठभेड़ के दौरान शहीद जवानों को श्रद्धांजलि दी। उन्होंने कहा कि भारत इन शहीदों के परिवारों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा है।
कोविड 19 महामारी के कारण लगाए गए लॉकडाउन के बीच लाखों लोग पिछले एक हफ्ते से सोशल मीडिया पर पटना चिड़ियाघर का वर्चुअल दौरा कर रहे हैं। इस चिड़ियाघर में करीब 800 पशु पक्षी हैं। वन्य जीवों में रुचि रखने वाले कई लोगों ने यूट्यूब चैनल और फेसबुक पर संजय गांधी जैविक उद्यान के अपने वर्चुअल दौरे को साझा किया है। बिहार के वन विभाग ने लॉकडाउन के दौरान लोगों और विशेष रूप से बच्चों के मनोरंजन के लिए एक हफ्ते पहले ये पहल की थी।
आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग विशेषज्ञों की सलाह श्रृंखला में आपको कोविड 19 के बारे में वरिष्ठ चिकित्सकों की राय से अवगत कराता है। गोविंद वल्लभ पंत अस्पताल दिल्ली के डॉक्टर संजय पांडे ने आकाशवाणी समाचार से कहा कि भारत में गर्म मौसम का कोरोना संक्रमण के फैलाव पर असर अध्ययन का विषय है।
कोरोना वायरस एक रेस्पिरेटरी वायरस है और पहले भी यह देखा गया है कि जो वायरस रेस्पिरेटरी वायरस थे, जैसे एच वन एन वन या सार्स वायरस कुछ सालों पहले दुनिया में आया था, उनका प्रभाव समर वेदर में कम हो गया था। इसी को देख के माना जा रहा है कोरोना वायरस के ऊपर भी हीट का इफेक्ट हो सकता है और यह संभव है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा वैसे वैसे कोरोना वायरस का इफेक्ट कम होगा। लेकिन कोरोना वायरस एक बिल्कुल नया वायरस है, इसके बारे में अभी हमें पूरी जानकारी नहीं है, तो इस बारे में कोई भी अनुमान लगाना सही नहीं है।
नीति आयोग के सदस्य वी के पॉल ने कहा है कि कोरोना आपदा से उबरने के लिए हमें सामान्य जीवन जीने के लिए प्रयास करने होंगे।
ये रियायतें जो दी गई हैं वो इस कॉन्फिडेंस के बदौलत दी गई हैं कि हम इस महामारी का जो मुकाबला कर रहे हैं वो हम चौकस होकर करते रहेंगे, लेकिन उसके साथ साथ अपनी जिंदगी को थोड़ा नॉर्मल की तरफ आने के लिए स्टेप बाय स्टेप भी हम आगे आएंगे।
आकाशवाणी का समाचार सेवा प्रभाग आज हिंदी और अंग्रेजी में अपने फोन इन कार्यक्रम में कोविड 19 पर विशेष परिचर्चा प्रसारित करेगा। सफदरजंग अस्पताल के वरिष्ठ चिकित्सक डॉक्टर एम के सेन परिचर्चा में भाग लेंगे। श्रोता टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य एक एक पांच सात छह सात पर कॉल करके विशेषज्ञों से सवाल पूछ सकते हैं। ये विशेष कार्यक्रम आज रात नौ बजकर पच्चीस मिनट पर एफएम गोल्ड और अतिरिक्त मीटरों पर सुना जा सकता है। जानी मानी फ़िल्म अभिनेत्री कृति सेनन ने लॉकडाउन की सावधानियों के बारे में ये जानकारी दी।
Guys, they're very small basic things that we all can take care of. If you're stepping out to buy grocery, make sure that you're at least at a six feet distance from each other. Do not touch anything, wear a mask. Do not touch your face. Come back, wash your hands for at least 20 seconds. Sanitize everything that you've touched. अगर आप अपनी लिफ्ट में जा रहे हैं तो लिफ्ट का बटन हाथ से नहीं दबाएँ, एल्बो से दबाएँ। If you're a righty, use your left hand to open all the doors and turn knobs. Stay positive, stay fit, stay at home.
ये समाचार हमारी website news on A I R dot com और हमारे mobile app news on A I R slash Hindi पर भी उपलब्ध है। दोपहर समाचार में आपका फिर स्वागत है। विश्व भर में आज प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जा रहा है। कोविड 19 महामारी के कारण इस वर्ष विश्व स्वतंत्रता दिवस का विषय है भय या पक्षपात मुक्त पत्रकारिता। सूचना और प्रसारण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने कहा है कि भारत में मीडिया को पूर्ण स्वतंत्रता है। आज विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर श्री जावड़ेकर ने कहा कि मीडिया के पास लोगों को सूचित और शिक्षित करने की ताकत है।
अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। भारतीय सेनाओं ने पूरे देश में कोरोना योद्धाओं के प्रति एकता प्रदर्शित करने के लिए पुष्प वर्षा की, बैंड प्रस्तुति दी और फ्लाई पास्ट किया। केंद्रीय प्रशासनिक अधिकरण ने कोविड 19 के मद्देनजर ग्रीन, ऑरेंज और रेड जोन में मुकदमों की सुनवाई के लिए नए दिशा निर्देश जारी किए। उत्तर प्रदेश में प्रवासी मजदूरों को लेकर विशेष रेलगाड़ी आज सुबह राजधानी लखनऊ पहुँची। मध्य प्रदेश सरकार ने किसानों को उनकी फ़सल का अधिकतम मूल्य दिलाने के लिए मंडी अधिनियम में अनेक संशोधनों की घोषणा की। और आज विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस है। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंक समाप्त हुआ। नमस्कार।